दोस्तों, आज के वीडियो में हम सीखेंगे कि हमारा जो Air conditioner होता है उसके कैपेसिटर्स किस तरह से चेक किए जाए। अब आपका जो AC है वो चाहे स्प्लिट टाइप का हो या फिर विंडो टाइप का हो, दोनों भी टाइप के अंदर कैपेसिटर्स होते हैं। एक Capacitor जो होता है वो हमारा ये जो Condenser फ़ैन होता है, देखिए मैं फोकस कर लेता हूँ, ये जो फ़ैन होता है Cooling के लिए, एक उसके लिए होता है, और दूसरा ये जो बड़ा Capacitor आप देख रहे हैं ये Compressor के लिए होता है। Compressor यहाँ पे होता है नीचे, ये नीचे लगा हुआ है इसके अंदर। और गाइस क्या होता है कि कई बार हमने ना काफ़ी ज़्यादा परेशान हो जाते हैं, हम सारी चीज़ें चेक कर लेते हैं, AC में कोई भी तरह का लीकेज नहीं होता, गैस प्रेशर हम देख लेते हैं, गैस प्रेशर बिल्कुल ओके आता है, Cooling कॉइल्स हम चेक कर लेते हैं, वायरिंग हम चेक कर लेते हैं, और आखिरी में जो टेक्नीशियन होता है वो हमें सजेस्ट करता है कि सर आपके AC का Compressor ख़राब है, Compressor आपको चेंज करना पड़ेगा, और Compressor काफ़ी महंगा आता है। लेकिन गाइस जब Compressor चेंज करने की नौबत आती है उसके पहले एक बार आप ये जो कैपेसिटर्स हैं ये ध्यान से ज़रूर चेक कीजिए, क्योंकि कई बार ये छोटी सी प्रॉब्लम होती है कैपेसिटर्स में, उसकी वजह से हम AC का कंप्लीट कॉइल चेंज कर देते हैं, Compressor चेंज कर देते हैं, गैस चार्जिंग कर देते हैं, काफ़ी ज़्यादा खर्चा हो जाता है हमारा, और टेक्नीशियंस को भी समझ में नहीं आता कि आखिर में प्रॉब्लम क्या है, और बार-बार जो रिपेयर है, जो खर्च है वो AC के अंदर निकलते रहता है। तो जो Capacitor है उसको चेक करने के लिए हमें एक अच्छा मल्टीमीटर चाहिए, तो मेरे पास में ये Mastech का मल्टीमीटर है। ध्यान रहेगा इस सस्ते मल्टीमीटर के अंदर आप Capacitor चेक नहीं कर पाएंगे, इस तरह का प्रीमियम मल्टीमीटर आपको लगेगा। अगर ये मल्टीमीटर आपको लेना है तो बाइंग लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन या फर्स्ट कमेंट में मिल जाएगा, जाके आप वहाँ से परचेस कर सकते हैं। ध्यान रखिए एक बार अच्छे मीटर में इन्वेस्ट कीजिए, लाइफ टाइम चलता है, काफ़ी अच्छी चीज़ है और आपके इस तरह के रिपेयर में ये पैसे ज़रूर बचाता है। So always buy some good quality tools. तो ये जो मल्टीमीटर है इसको मैंने सेट कर रखा है, देखिए एन एफ, ठीक है, फैरड की वैल्यू है, नैनो फैरड, मिली फैरड, इस तरह से ये फैरड की वैल्यू के अंदर मैंने इसको सेट कर रखा है। यहाँ पे ये सेटिंग होता है, यूज़र मैनुअल में सारी जानकारी मिल जाती है कैसे सेट करना होता है, क्या होता है। और यहाँ पे ये दो कैपेसिटर्स हैं, दोनों को हम चेक करेंगे। चेक करने से पहले एक बात का ध्यान रखिए, डिफ़ॉल्ट वैल्यू पढ़िए। जैसे ये जो Capacitor है इसके ऊपर यहाँ पे वैल्यू लिखी है, देखिए थर्टी फाइव एम एफ, ठीक है, ये थर्टी फाइव एम एफ का Capacitor है। दूसरी बात का ध्यान रखिए कि Capacitor चेक करने से पहले उसको कम्प्लीटली वायरिंग में से डिस्कनेक्ट कीजिए। अगर ये वायर लगी हुई है, ठीक है, यहाँ पे ये सब लगा हुआ है और आप रीडिंग ले रहे हैं तो रीडिंग सही नहीं आएगा, इस बात का ध्यान रखिए।
गाइज एक छोटी सी टिप मैं आपको दे दूं, जब भी ये Capacitor के तार या इसके कनेक्शन आप खोलेंगे तब सबसे पहले इसके जो कनेक्शन होते हैं इसके फ़ोटो आप ले लीजिएगा। फिर ऐसा नहीं कि आप लगाते चलें और इसके कनेक्शन आप गलत लगा दें तो उससे भी नुकसान हो सकता है। तो फ़ोटो ले लीजिए और साथ में आप किसी प्रोफेशनल रिपेयरमैन या इलेक्ट्रिशियन का हेल्प लीजिए, क्योंकि ये सब जो चीज़ें होती हैं Capacitor में एनर्जी स्टोर होती है, तो ये सारा काम आपको खुद से नहीं करना है। किसी प्रोफेशनल के साथ में आप ये काम कीजिए और ये वीडियो बता के आप उस प्रोफेशनल को गाइड कर सकते हैं कि भैया इस इस तरह से हमें AC हमारा चेक करके चाहिए। तो फ़ोटो ज़रूर ले लीजिए या वीडियो बना लीजिए, कौन सा तार कहाँ पे लगता है उसी तरह से वापस आपको लगाना है। गाइज एक हाथ से बताना थोड़ा मुश्किल है, लेकिन फिर भी मैं ट्राई करता हूँ। देखिए ये जो दोनों प्रोब हैं ये मैंने यहाँ पे लगा दिए हैं इस Capacitor के ऊपर। वैल्यू कितनी आनी चाहिए? वैल्यू आनी चाहिए ये 35। फोकस हो जाए तो अच्छा रहेगा। ओके, 35 की वैल्यू आनी चाहिए और वैल्यू कितनी आई है देखिए 0.275, एकदम गलत वैल्यू आई है। मतलब ये जो Capacitor है इसमें प्रॉब्लम है, Capacitor हमारा डैमेज हो चुका है। और डैमेज Capacitor के कई सिम्टम्स होते हैं। एक तो Cooling नहीं आएगा आपके AC में, दूसरा प्रॉब्लम ये आएगा कि कई बार जो Compressor होता है उसके एम्पियर बढ़ जाते हैं और एम्पियर बढ़ के Compressor या तो ओवरहीट हो जाएगा या तो ट्रिप होने लगेगा। तो ये जो है ख़राब Capacitor की वजह से होता है। ओके दोस्तों, आइए इसका जो फ़ैन Capacitor है, मतलब ये जो Condenser फ़ैन होता है ये वाला, इसका Capacitor हम चेक करते हैं। तो मल्टीमीटर मैंने ऑलरेडी सेट कर रखा है और इसका जो डिफ़ॉल्ट फ़ैन Capacitor है गाइस, इसका वैल्यू आप यहाँ पे देख सकते हैं and the value is 4 UF। तो 4 UF का ये Capacitor है और इसकी ये जो तार है इसमें मैं ये प्रोब लगाता हूँ ये वाला, और जो दूसरा प्रोब है वो ऑलरेडी यहाँ पे लगा रखा है मैंने, देखिए इसमें। तो ये हम कनेक्ट करते हैं और मल्टीमीटर के ऊपर जो है ध्यान देते हैं। तो देखिए वैल्यू कितनी आती है। और जी हाँ गाइस, जो वैल्यू है बिल्कुल सटीक आई है, 4.1 UF की वैल्यू आई है। इसका मतलब ये है कि ये वाला जो Condenser फ़ैन का जो Capacitor है ये बिल्कुल सही से काम कर रहा है। तो गाइस आज हमने सीखा कि AC के कैपेसिटर्स किस तरह से चेक करें और ख़राब Capacitor के सिम्टम्स क्या-क्या होते हैं। अब कुछ AC ऐसे होते हैं जैसे ये है, इसके अंदर दो अलग-अलग Capacitor हैं। एक ये जो बड़ा वाला है ये Compressor के लिए दिया है और एक छोटा जो है वो इस फ़ैन मोटर के लिए दिया है, Condenser फ़ैन के लिए। कुछ AC ऐसे आते हैं जिसमें Combo Capacitor होते हैं। देखिए ये जो टर्मिनल है, ये दो टर्मिनल है, तो उसमें क्या होगा कि Capacitor आपको फिजिकली एक ही दिखेगा, लेकिन इसमें जो टर्मिनल होते हैं वो ज़्यादा होते हैं। मतलब ये जो फ़ैन Capacitor है वो इसी बॉडी के अंदर बना दिया जाता है, मर्ज कर दिया जाता है। मतलब दिखने में आपको एक ही होता है, इसमें से टर्मिनल ज़्यादा निकलते हैं। गाइज़ यहाँ पे मेरे पास में एक और AC है, ये वीडियोकॉन का स्प्लिट AC है और इसके अंदर जैसे कि आप देख पा रहे होंगे ये Combo Capacitor का यूज़ किया गया है। एक ही Capacitor है और इसी में से ये जो तार है, देखिए ये जो बारीक तार है ये आपके चले जाते हैं यहाँ पे इस Condenser फ़ैन मोटर के लिए। और साथ ही में ये कुछ मोटे तार आपको दिख रहे हैं, ये वाले, ये ये जो तार है ये नीचे Compressor के लिए जा रहे हैं, ये Compressor लगा हुआ है। तो Combo Capacitor है, एक ही Capacitor के अंदर फ़ैन मोटर और Compressor की व्यवस्था की गई है। तो आइए कनेक्शन निकालते हैं, इसको भी देख लेते हैं एक बार क्या कहानी है इसकी। दोस्तों ये जो Capacitor है इसकी जो डिफ़ॉल्ट वैल्यू है वो यहाँ पे लिखी है। एक हाथ से कैमरा चला रहा हूँ, थोड़ा शेकी हो सकता है, देखिए 55 प्लस थ्री, ठीक है, मतलब जो Compressor का जो पार्ट है वो 55 यूएफ का है और जो फ़ैन मोटर का है वो 3 यूएफ का है। तो ये मैंने फ़ैन मोटर के साइड में कनेक्शन लगाए हैं और वैल्यू आप देख लीजिए, वैल्यू बिल्कुल भी सही आई है, बिल्कुल भी प्रॉब्लम इसमें नहीं है, अच्छी वैल्यू आई है, थ्री यूएफ एक्यूरेट हमें मिला है। तो आइए जो टर्मिनल है चेंज कर लेते हैं, एक बार पढ़ने की ट्राई कीजिए, शायद फोकस हो जाए। ओके, 55 प्लस थ्री का है ये, तो ये मुझे चेंज करना पड़ेगा, फिर देखते हैं वैल्यू कितनी आती है। गाइज ये देखिए कनेक्शन लगा दिए, नीचे जो है वो कॉमन है और ये ऊपर Compressor का टर्मिनल है और वैल्यू आप पढ़ लीजिए 49, जो एक्सपेक्टेड वैल्यू है वो थी 55, तो हल्का सा कमज़ोर है ये, बट ऐसी कोई बड़ी प्रॉब्लम नहीं है इसमें। इसके ऊपर AC आपका स्टार्ट हो जाना चाहिए। हालांकि अगर मैंने इसको खोला है मेंटेनेंस करने के लिए तो मैं इसको रिप्लेस कर दूंगा, एक्यूरेट वैल्यू का Capacitor लगा दूंगा, लेकिन कहीं ना कहीं ये अच्छा Capacitor है, एकदम भी इसको आप ख़राब नहीं कह सकते। 49 का रीडिंग दिया है इसने और 55 जो है एक्सपेक्टेड था, तो 5 यूनिट कम है, थोड़ा बहुत कम ज़्यादा चलता है। और गाइज़ आप अगर इसी तरह के AC related repairing videos, AC के जानकारी के वीडियोस देखना चाहते हैं तो यहाँ पे और यहाँ पे कुछ कार्ड्स आएंगे, इन कार्ड्स के ऊपर क्लिक करके आप और भी ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव वीडियोस देख सकते हैं। Take care and have a nice day guys.